सभी मेरे प्यारे दोस्तों को नमस्कार। एक बार साथियों फिर से स्वागत है आप सभी का RAITHAN पर। जो समय बचाओ हमने अभियान चला रखा है, जो विद्यार्थी अपना हौसला खो चुके हैं या हौसला को बरकरार रखना है साथियों, उनके साथ निश्चित तौर से रामबाण की काम क्लासें काम कर रही हैं। आप लोग जहां दो दो चार चार घंटे लगाते हो उन टॉपिक को समझ में नहीं आता, वहां मैं प्रयास यही कर रहा हूं कि आपके पाँच से सात मिनट में टॉपिक समझ में आए साथियों। तो बिल्कुल आपका स्वागत सभी भाई बहनों का। हम लोग बात कर रहे हैं साथियों इतिहास के pramukh yudh. उससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि RAITHAN के जो आपके ब्रह्मास्त्र नोट्स हैं वो हम धीरे धीरे फिर से अपलोड कर रहे हैं। RAITHAN का ऐप आपको डाउनलोड करना है, फ्री स्टडी मटेरियल में जाना है, वहां कोई चार्ज नहीं है आपका, आराम से पढ़िए और फिर आपको लगता है तो इस प्रकार की क्वालिटी के साथ आप RAITHAN के नोट्स मंगवाइए। तो ये लिखने नहीं पड़ेंगे आप लोगों को, बहुत शानदार तरीके से डिजाइन किए हैं नोट्सों को, आप देख सकते हो। फिर इन्हें यूट्यूब पर बिल्कुल निःशुल्क करवाया गया है। बिल्कुल मैं आपके साथ हूं, आप अगर आप लोग अच्छे तरीके से जाएंगे तो निश्चित तौर से आप इतिहास रचेंगे, मेरे कहने के अनुसार चलेंगे। पूरा मेरा अनुभव इसमें झोंका है, लाइनिंग है, गैप है, फॉन्ट है, आप पेज जोड़िए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आप अच्छा स्पाइरल बाइंडिंग, अच्छा पेज, आप हाईलाइटर चलाइए, आप सब देखो फर्क तो है इसमें, कोई किंतु परंतु नहीं है। चलिए आगे, हम इतिहास के प्रमुख युद्धों की बात कर रहे हैं साथियों। भूताला का युद्ध, ये भूताला का युद्ध है, बारह सौ सत्ताईस में हुआ। इस युद्ध में ध्यान रखें आप लोग, एक रावल हुई थी, रावल शाखा, रावल रतन सिंह रावल शाखा से थे, सिसोदिया की थे, लेकिन रावल और राणा शाखा दो भागों में बटी थी। तो रावल जैतर सिंह थे, ये रावल जैतर सिंह थे, ध्यान रखें। और ये रावल जैतर सिंह के समय इल्तुतमिश ने आक्रमण किया था। इसने किया था इल्तुतमिश ने, इल्तुतमिश ने नागदा पर आक्रमण किया था। तो इल्तुतमिश को पराजित किया। इल्तुतमिश को क्या किया भाई? पराजित किया। तो वो युद्ध इतिहास में कौन सा कहलाता है? भूताला का युद्ध, जो कि रावल जैतर सिंह और इल्तुतमिश के मध्य हुआ साथियों। चित्तौड़ की प्रथम शाखा, शाखा आप जानते हो साथियों, शाखा का मतलब क्या होता है? आक्रमणकारी तब अटैक करता है, आक्रमणकारी अटैक करेगा तो माना कि चारों तरफ से शत्रु सेना से हम घिर गए, हमने बहादुरी के साथ आके युद्ध किया और युद्ध करते केसरी वस्त्र पहने और वीर गति को प्राप्त हो गए। ये शब्द होता है साथियों केसरिया। क्या होता है केसरिया? तो केसरिया वीर योद्धा करेंगे, केसरिया रंग की पगड़ी धारण करके, इसे कहेंगे केसरिया। और हमारी राजपूत रानियां हैं वो क्या करेंगे? जौहर करेंगे, अग्नि या जल में कूदकर अपने प्राणों का नौछावर कर देंगे। दोनों को मिला के हम लोग क्या कहते हैं? साका कहते हैं। और ये चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है, इसमें तीन साका हुए हैं, ध्यान रखें। और जैसलमेर का दुर्ग है, उसके अढ़ाई साका प्रसिद्ध है। कौन से दुर्ग के? जैसलमेर दुर्ग के बात करेंगे हम लोग। जैसलमेर दुर्ग है, जैसलमेर दुर्ग के अढ़ाई साका प्रसिद्ध है। जैसलमेर दुर्ग के क्या प्रसिद्ध है भाई? अढ़ाई साका प्रसिद्ध है। जैसलमेर दुर्ग के अढ़ाई साका प्रसिद्ध है।
चित्तौड़ की प्रथम शाखा में देखो कोई भी हो, हमें सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि यहाँ पे राजा कौन था। तो हम राजा रावल शाखा से थे, उनका नाम रावल रतन सिंह था। ओके, तो इसका मतलब रावल रतन सिंह राजा हो गया। फिर हमें यह भी मालूम होना चाहिए कि साहब यहाँ आक्रमणकारी कौन था। अगर हम लोग आक्रमणकारी की बात करेंगे तो अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पे आक्रमणकारी था। दो बातें समझ में आ गई। अब हम लोग बात करेंगे साहब अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया, ठीक है, तो यहाँ पे जौहर किसने किया, केसरिया किसने किया? तो देखो रावल रतन सिंह खुद है जो युद्ध करेंगे और इनके सेनापति हैं गोरा और बादल। क्या नाम है? गोरा और बादल। रावल रतन सिंह, गोरा, बादल यहाँ वीर गति को प्राप्त होंगे, यानी कि इनके नेतृत्व में राजपूत सेना युद्ध लड़ेगी। और जो रानियां हैं तो ध्यान रखें, एक का नाम आप जानते हो पद्मनी जी, तो रानी पद्मनी, ये ध्यान रखें, रानी पद्मनी, रानी पद्मनी, रानी पद्मनी, रानी पद्मनी, रानी पद्मनी। और हम लोग बात करेंगे नागमती। इनके नेतृत्व में क्या हुआ, तो ध्यान रखें इनके नेतृत्व में क्या हुआ, इनके नेतृत्व में जौहर हुआ। तो चित्तौड़ का प्रथम शाखा हुआ। अलाउद्दीन खिलजी ने विजय प्राप्त की, तो विजय की एक तो तिथि मालूम होनी चाहिए। तो चित्तौड़ दुर्ग पे विजय की तिथि है वो ध्यान रखें आप लोग 26 अगस्त, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 26 अगस्त 1303। चित्तौड़ विजय प्राप्त की तो चित्तौड़ का नाम बदलकर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या रखा था, खिजराबाद रखा था। क्या रख दिया था, खिजराबाद। खिजरा खा इनके पुत्र हैं और खिजरा खा की याद में चित्तौड़ दुर्ग का नाम खिजराबाद रखा था। ये चित्तौड़ का प्रथम शाखा था। क्लियर। अब बात करते हैं साथियों हम लोग रामपुरा का युद्ध। देखिए रामपुरा का युद्ध और जिलवाड़ा का युद्ध, ये दोनों ही युद्ध है। ये युद्धों को महाराणा मोकल लड़ेगा। कौन लड़ेगा? महाराणा मोकल। तो युद्ध महाराणा मोकल, महाराणा मोकल, महाराणा मोकल, महाराणा मोकल के द्वारा यह युद्ध लड़ा गया था। महाराणा मोकल आप सब जानते हो महाराणा लाखा का, महाराणा लाखा का बेटा है और महाराणा कुंभा के पिताजी हैं। क्लियर। महाराणा लाखा के बेटे और महाराणा कुंभा के पिताजी हैं, तो ये आपको बिल्कुल मालूम होना चाहिए दोनों युद्ध। चलिए, तो इस युद्ध में नागौर के शासक हैं फिरोज खां। नागौर शासक कौन है? फिरोज खां। तो नागौर का शासक फिरोज खां, नागौर का शासक। भाई क्लास को बिल्कुल लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें अगर हमारा प्रयास पसंद आ रहा है। नागौर का शासक कौन है? फिरोज खां। फिरोज खां को पराजित किया। तो इतिहास में रामपुरा का युद्ध कब हुआ? 1428 में। किस किस के मध्य हुआ? मेवाड़ के महाराणा मोकल ने नागौर के शासक फिरोज खां को पराजित किया। इतिहास में रामपुरा का युद्ध कहलाता है। अब साथियों आते हैं जिलवाड़ा का युद्ध। जिलवाड़ा के युद्ध में भी ध्यान रखें, यहाँ पे महाराणा मोकल है। महाराणा मोकल का सौभाग्य था कि उन्हें कुंभा जैसा पुत्र मिला। सौभाग्य था, इसका मतलब मोकल की पत्नी सौभाग्यवती के गर्भ से कुंभा का जन्म हुआ। हमने गीत का गाया है, मोकल का सौभाग्य था कि उन्हें कुंभा जैसा पुत्र मिला।
तो महाराणा मोकल हो गए, महाराणा मोकल ये राजा हो गया। और वर्सेज हम लोग बात करें तो हम लोग कहेंगे गुज, गुजरात के शासक है अहमद शाह, उसको पराजित किया। गुजरात का शासक अहमद शाह, गुजरात के शासक अहमद शाह, गुजरात के शासक अहमद शाह को पराजित किया। देखो यहाँ जिलवाड़ा में पड़ाव डाला हुआ था, उसी समय ध्यान रखना ये महाराणा मोकल की हत्या की जाती है, अलग से बात करेंगे। और वो अक्का अक्का महपा चाचा है मेरा, अक्का ने कहा महपा चाचा है मेरा, तो अक्का महपा चाचा मेरा ने महाराणा मोकल की इसी पड़ाव के दौरान क्या की थी, हत्या की थी। इतना ध्यान रखें आप लोग। अब ये महाराणा मोकल के हत्यारे हैं, इनमें से दो है, अक्का महपा चाचा मेरा। अक्का ने महपा से कहा चाचा है मेरा, क्या कहेंगे, अक्का ने महपा से कहा चाचा है मेरा, अक्का ने महपा से कहा चाचा है मेरा, अक्का ने महपा से कहा चाचा है मेरा। तो इनमें से कुछ ये है, लंबी चौड़ी कहानी वहां नहीं जाएंगे, वो मालवा के शासक के पास चले जाता है। यानी मैंने क्या कहा था कि मोकल का सौभाग्य था कि उन्हें कुंभा जैसा पुत्र मिला। मोकल की धर्मपत्नी सौभाग्यवती के गर्भ से महाराणा कुंभा का जन्म हुआ। महाराणा कुंभा मेवाड़ का राजा बना और इस समय मालवा का राजा है, उनका नाम महमूद खिलजी प्रथम है। महमूद खिलजी प्रथम, द्वितीय आगे आएगा, महमूद खिलजी प्रथम। तो महमूद खिलजी प्रथम ने महाराणा कुंभा के पिता, महाराणा कुंभा के महाराणा कुंभा के पिता मोकल के हत्यारों को शरण दे दी। कुंभा ने कहा भाई लौटा दीजिए, नहीं लौटाया तो कुंभा ने मालवा पर अटैक किया। इतिहास में सारंगपुर का युद्ध कहते हैं। और इस युद्ध में कुंभा को विजय मिली। विजय मिली तो कहा कि भगवान विष्णु के आशीर्वाद से मिली। भगवान विष्णु को समर्पित इन्होंने एक स्तंभ बनवाया, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ये ध्यान रखें, विजय स्तंभ कहते हैं। क्या कहते हैं? विजय स्तंभ कहते हैं। विजय स्तंभ कहते हैं। इसे विष्णु ध्वजगढ़ भी कहते हैं। क्यों कहते हैं विष्णु ध्वजगढ़? क्योंकि भगवान विष्णु को समर्पित है। नौ मंजिला अलग से हम लोग बात करेंगे। तो सारंगपुर का युद्ध में महाराणा कुंभा की विजय हुई। क्यों हुआ? क्योंकि मोकल के हत्यारों को मालवा के राजा ने शरण दे दी। चौदह सौ सैंतीस में युद्ध हुआ, उसमें महाराणा कुंभा की विजय हुई और महाराणा कुंभा ने इस विजय का श्रेय भगवान विष्णु को दिया, इसलिए इसे विष्णु ध्वजगढ़ भी कहते हैं। अब क्या होता है, ये जो सारंगपुर के युद्ध में पराजित हुआ, लंबे समय तक इसको दुख था। अब इसने क्या किया, मालवा का राजा तो है ही, मालवा का तो कौन है, महमूद खिलजी है, है ना, और महमूद खिलजी प्रथम है। आपने देखा होगा कि जो एक चंपानेर की संधि पड़ी थी, वो चंपानेर की संधि गुजरात के शासक कुतुबुद्दीन शाह, कौन, कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन शाह और महमूद खिलजी प्रथम के मध्य हुई कि ऐसा है कि अपन लोग दोनों हैं, दोनों मिलकर मेवाड़ पर अटैक करेंगे। तो इस बात को लेकर संधि होती है इतिहास में चौदह छप्पन में, जिसे हम लोग चंपानेर की संधि कहते हैं, पढ़ा चुका हूं।
जिसे हम लोग क्या कहते हैं, चंपानेर की संधि कहते हैं। तो इन दोनों के मध्य चंपानेर की संधि, दोनों ही मिलके मेवाड़ पर अटैक करते हैं महाराणा कुंभा के ऊपर, और फिर से युद्ध होता है जिसे इतिहास में बदनौर का युद्ध कहते हैं चौदह सत्तावन में। और इसमें विजय किसकी हुई? कुंभा की। दोनों हार गए बुरी तरीके से, पहले अकेला हारा और अब गुजरात के शासक को भी लेके गया, उसको भी भट्टा बैठा दिया। ठीक है, हाँ, युद्ध में स्थिर बुद्धि वाला राजा कहते हैं कुंभा को। दुर्भाग्य था कि इनके पिता के इनके बेटे के द्वारा ही इनकी हत्या की गई थी। तो विजय किसकी हुई? कुंभा की। और इस विजय के उपलक्ष्य में ध्यान रखें आप, कुशाला माता का मंदिर बनवाया। कौन सी माता का मंदिर? कुशाला माता का मंदिर बनवाया। और कुशाला माता का मंदिर कहाँ है? बदनौर भील। ठीक है, अभी ब्यावर में गया स्थान, पहले भीलवाड़ा में था, अब स्थान नए जिलों के अनुसार ब्यावर में गया। तो बदनौर का युद्ध समझ गए, यानी यहाँ अकेला महमूद खिलजी है, वहां गुजरात का शासक भी है। यहां भी पिटाई हुई, महाराणा कुंभा ने पिटाई की, विजय स्तंभ बनवाया। वहां भी दोनों की पिटाई की, बदनौर में कुशाला माता का मंदिर बनवाया। पहले स्थान कहाँ था? भीलवाड़ा में, अभी ब्यावर में आ गया। बने रहिए, बने रहिए साहब, बने रहिए। दाड़िमपुर का युद्ध, देखिए दाड़िमपुर के युद्ध की बात करेंगे हम लोग। महाराणा कुंभा ने अपने पुत्र, महाराणा कुंभा ने अपने पुत्र रायमल, रायमल को उत्तराधिकारी बनाया। तब की पिता की हत्या करके राजा कौन बना था? उदा बना था। उदा को उदय सिंह प्रथम भी कहते हैं, उदा बना था। उदा को इतिहास में पितृहंता राजा कहते हैं, पितृहंता राजा कहते हैं क्योंकि अपने पिता की हत्या का राजा बना था। और चौदह सौ अड़सठ से और चौदह सौ अड़सठ से तिहत्तर तक ये मेवाड़ गद्दी पर बैठा। अब रायमल प्रयास कर रहा है कि मैं कैसे गद्दी प्राप्त करूं। दो दुख, एक तो गद्दी पर बैठ गया, एक पिता की हत्या कर दी, तो इनको रायमल ने अटैक किया उदा पर, और जिसे इतिहास में दाड़िमपुर का युद्ध कहते हैं। और उदा यहां से भागकर कहां जाता है? मालवा जाता है। और मालवा में आकाशीय बिजली गिर जाती है, और आकाशीय बिजली गिरने के कारण उदा की मृत्यु हो जाती है। दोनों भाइयों के मध्य दाड़िमपुर का युद्ध होता है, जिसमें विजय किसकी होती है? रायमल की होती है। ठीक है, और उदा से भागता है, कहां जाता है ये? मालवा। मालवा में इनको वहां आकाशीय बिजली का गिरने का मृत्यु हो गई। आगे नहीं जाएंगे हम लोग, बांध के रखें अपना आपको। मेरा मन तो बहुत कर रहा है बहुत बातें बोलो, लेकिन हमें ज्यादा लंबा नहीं, दस मिनट का सेशन दस से पंद्रह मिनट में खत्म करना है इसको। खातौली का युद्ध, देखिए खातौली का युद्ध, देखिए खातौली का युद्ध है, बाड़ी का युद्ध है, गागरोन का युद्ध है, बयाना का युद्ध है, खानवा का युद्ध है। इनमें प्रथम पक्ष सांगा होगा। यहां भी प्रथम पक्ष की बात करेंगे सांगा है, यहां भी प्रथम पक्ष की बात करेंगे सांगा है, यहां भी प्रथम पक्ष की बात करेंगे सांगा है। ठीक है, सब जगह सांगा है। सांगा ने पांच युद्ध लड़े हैं। यहां भी कौन है? सांगा है। ठीक है, और यहां भी कौन है? सांगा है। तो प्रथम पक्ष तो सांगा है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहां पे देखेंगे तो पांच में से चार राजा दिल्ली के हैं, पांच में से चार राजा दिल्ली के हैं और एक मध्य प्रदेश का है मालवा का। मालवा का राजा गागरोन के युद्ध में हो सकता है क्योंकि गागरोन झालावाड़ में है और झालावाड़ मध्य प्रदेश चिपता हुआ है। तो यहां पे देखिए इब्राहिम लोदी।
इब्राहिम लोदी खातौली के युद्ध में पंद्रह में इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया सांगा ने, ठीक है। यहां भी इब्राहिम लोदी है, दिल्ली का बादशाह है इब्राहिम लोदी। बाड़ी के युद्ध में maharana sanga के द्वारा इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया। यहां पे मालवा का शासक, देखिए यहां महमूद खिलजी प्रथम है और यहां महमूद खिलजी द्वितीय हो जाएगा, महमूद खिलजी द्वितीय हो जाएगा, ध्यान रखना महमूद खिलजी कौन सा हो जाएगा, द्वितीय हो जाएगा। इसको पराजित किया, गागरोन का युद्ध है। बयाना का युद्ध 16 फरवरी को हुआ, ये 16 फरवरी को पंद्रह सत्ताईस में और ये 17 मार्च को हुआ पंद्रह सत्ताईस में, दोनों फर्क है। ये 16 फरवरी पंद्रह सत्ताईस को हुआ, कब हुआ, 16 फरवरी पंद्रह सत्ताईस को हुआ, और ये 17 मार्च पंद्रह सत्ताईस को हुआ। दोनों युद्धों में एक महीना और एक दिन का अंतर है। यहां बाबर की सेना और सांगा की सेना लड़ेगी, सांगा की सेना ने बाबर सेना बुरी तरह पराजित किया, भयभीत हो गई, युद्ध करने के लिए मना कर रही है, लेकिन फिर कुरान की कसम दिलाई, फिर धर्म युद्ध जिहाद का युद्ध घोषित किया, खानवा का युद्ध, फिर लड़ाई लड़ी। ये खानवा का युद्ध भरतपुर में हुआ साथियों, बयाना भरतपुर में हुआ। खानवा के युद्ध में भी ये पांच युद्धों में से अंतिम युद्ध सांगा हार रहा है। पाती प्रबंध प्रथा के तहत बहुत से राव राजा गए थे, लेकिन इन्होंने कूटनीति अपनाई, इनके पास ताजा तकनीक थी, गोले और बारूद का इस्तेमाल हुआ, तुलगमा पद्धति का प्रयोग हुआ और यहाँ इस युद्ध में सांगा जी पराजित हो जाते हैं। तो साथियों बने रहे आप लोग, एक पार्ट और आएगा युद्धों का, उसमें हम लोग बात करेंगे। आप बिल्कुल हमारे साथ रहें। एक नया इतिहास रच रहा है RAITHAN, उस इतिहास में हम सब मिलकर भागीदार होंगे, या राजस्थान याद करेगा इन समय को। तो बिल्कुल आप सब, मैं अकेला नहीं, आप सब का RAITHAN है साथियों, सब मिलकर हम नए इतिहास की तरफ बढ़ रहे हैं। धन्यवाद, राम राम साहब। ये उस पर डालूंगा टेलीग्राम पे।